जय जिनेन्द्र साधर्मी जन, इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। अब तक पिछली पांच वीडियोस के माध्यम से हमने मध्यलोक संबंधी चार सौ अट्ठावन अकृत्रिम चैत्यालयों की जानकारी प्राप्त कर ली थी। इस वीडियो में हम तीन लोक में जहां पर भी और जितने भी अकृत्रिम चैत्यालय विद्यमान हैं उनकी गिनती और जानकारी प्राप्त करेंगे। ये आपके सामने तीन लोक का एक सामान्य सा नक्शा बन गया है। तो आप देख रहे हैं ये जो लोक के बाहर चारों तरफ ये जो लोक को घेरे हुए हैं इसको वातवलय बोलते हैं। और जैसे हमारे शरीर को खाल चारों तरफ से वेष्टित करती है वैसे ही इस लोक को वातवलयों ने घेरा हुआ है। चौदह राजू ऊंचे लोक के बिल्कुल मध्य में ये एक चौदह राजू ऊंची लोक नाड़ी होती है और कुछ कम तेरह राजू ऊंची त्रस नाड़ी होती है। जितने भी नरक के, स्वर्ग के या मध्य लोक में जितने भी त्रस जीव हैं वो सब और सारी जो भी रचनाएं हैं वो सब इस त्रस नाड़ी के बीच में ही होती हैं। तो हम एक बार त्रस नाड़ी को भर लेते हैं। तो आपने देखा नीचे ये सात नरक पृथ्वियां हैं, बीच में ये मध्यलोक है और ऊपर पीले रंग से ये ऊर्ध्वलोक है। ये जो मध्यलोक है ये लोक के बाहर जा रहा है, किंतु इसको लोक के अंदर ही समझिए। ये सिर्फ दिखाने के लिए, बड़ा करके दिखाने के लिए इसको लोक के बाहर तक बना दिया है। तो चार सौ अट्ठावन अकृत्रिम चैत्यालय अब तक हम पिछली पांच वीडियोस में देख चुके हैं। इस वीडियो में हमारा उद्देश्य है अधोलोक संबंधी या बाकी जो और अकृत्रिम चैत्यालय हैं वो कहाँ पर हैं उनकी जानकारी प्राप्त करना। तो ये देखिए सात नरक पृथ्वियों के नाम क्रम से आपके सामने आ गए हैं। रत्न प्रभा, शर्करा प्रभा, बालुका पंख, धूम तमा तमा प्रभा। और ये इसके नीचे जो एक राजू का स्थान है उसमें नित्य निगोदिया जीव पाए जाते हैं। तो क्या ये जो मंदिर है चार सौ अट्ठावन के अलावा वे नरक में है, निगोद में है, कहाँ पर हैं, उनकी जानकारी अब हम प्राप्त करते हैं। तो जो पहली पृथ्वी है रत्न प्रभा पृथ्वी, उसको हम जूम कर लेते हैं। अब हम देखते हैं कि इसके तीन भाग होते हैं, खर भाग, पंख भाग और अवबहुल भाग। आप गौर से देखेंगे तो आप देखेंगे कि तीनों भागों में नहीं, सिर्फ नीचे के अवबहुल भाग में नारकी जीव दिखाई दे रहे हैं। उसके ऊपर क्या है, तो उसके ऊपर दो भाग हैं, एक खर भाग, उसमें भवनवासी और व्यंतर जाति के देव रहते हैं। जी हाँ, नीचे अधोलोक में भी देव रहते हैं। और दूसरा जो भाग है पंख भाग, वहाँ भवनवासी और व्यंतर जाति के देव रहते हैं। भवनवासियों में असुर कुमार जाति के देव रहते हैं। तो आप इस टेबल में देख सकते हैं कि खर भाग में जो कि सोलह हजार योजन मोटा है उसमें नौ प्रकार के देवों के कुल सात करोड़ आठ लाख भवन हैं। और पंख भाग में असुर कुमार जाति के भवनवासी देवों के चौसठ लाख भवन हैं। इन दोनों को मिलाकर दस प्रकार के भवनवासी देवों के कुल सात करोड़ बहत्तर लाख भवन अधोलोक में पाए जाते हैं। नरकों में नहीं, याद रखिए, नरकों में ये भवन नहीं है, ये अधोलोक में है।
तो प्रत्येक भवन में एक एक अकृत्रिम चैत्यालय विद्यमान है। तो इस प्रकार से अधोलोक में सात करोड़ बहत्तर लाख अकृत्रिम चैत्यालय विद्यमान है। अब ये ऊर्ध्वलोक को भरते हैं। यहाँ ये देखिए आपके सामने क्रम से जोड़े में आपने, आप जानते हैं कि ऊपर जो स्वर्गों की रचना है वह युगल रूप से है। तो सौधर्म, ईशान, सानत कुमार, महेंद्र, ब्रह्म, ब्रह्मोत्तर, लांतव, कापिष्ट, शुक्र, महाशुक्र, सतार, सहस्रार, आनत, प्राणत और आरण अचित, ये सोलह स्वर्ग हैं जो युगल रूप से हैं। उसके ऊपर फिर नवग्रैव्यक आते हैं, अनुदिश आते हैं और सर्वार्थ सिद्धि इत्यादि पांच अनुत्तर विमान आते हैं। तो जो सोलह स्वर्ग हैं उनको कल्प कहते हैं और जो ऊपर के तीन हैं उनको कल्पातीत कहते हैं। इसके ऊपर सर्वार्थ सिद्धि के विमान से ऊपर सिद्ध शिला होती है जो सफेद रंग की है। अब एक प्रश्न है कि सिद्ध शिला पर सिद्ध भगवान होते हैं क्या? नहीं, इसका उत्तर बहुत से लोग ऐसा कहते हैं या व्यवहार में कहने में आता है कि सिद्ध शिला पर विराजमान अनंत अनंत सिद्ध परमेष्टि भगवान को नमस्कार, किंतु सिद्ध शिला पर नहीं, सिद्ध शिला से कुछ ऊपर तनुवात वलय में लोक के अग्रभाग पर अनंत अनंत सिद्ध भगवान विद्यमान हैं, उन सभी को नमस्कार करते हैं। तो जो अभी हमने सोलह स्वर्ग देखे थे, उन स्वर्गों में कैसे कैसे विमान हैं वैमानिक देवों के, उसके ऊपर नौ ग्रैव्यक, नौ अनुदिश और पांच अनुत्तर में कैसे कैसे विमान है, तो उन समस्त विमानों की विवरण यहाँ दे रखा है। यहाँ एक शब्द है पटल, पटल का अर्थ होता है लेयर। तो ऊर्ध्वलोक में वैमानिक देवों के कुल चौरासी लाख संतानवे हजार तेईस विमान पाए जाते हैं। और जैसा कि आप जानते ही हैं, सभी देवों के भवनों में, निवासों में ये नियम है कि एक एक अकृत्रिम चैत्यालय पाया ही जाता है। तो इस प्रकार से अधोलोक के चार सात करोड़ बहत्तर लाख, मध्यलोक के चार सौ अट्ठावन और ऊर्ध्वलोक के चौरासी लाख संतानवे हजार तेईस अकृत्रिम चैत्यालय हो जाते हैं। इस प्रकार से यदि हम इन तीनों का एक बार सम कर देंगे तो हम लोक में जो गिनने लायक अकृत्रिम चैत्यालय हैं, जिनको हम अर्घ्य इत्यादि चढ़ाते हैं, उनकी गिनती इस प्रकार से हम पूरी कर लेते हैं। आइए एक बार और थोड़ा सा इसका रिवीजन कर लेते हैं, क्योंकि ये विषय बहुत डीप है और हमने बिना किसी गहराई में जाते हुए इसको सिंपली बस ऊपर ऊपर से कर लिया है, ताकि एक बार हमारा बेस तैयार हो जाए। इस लोक में समझने के लिए बहुत सारी बातें हैं, आपको बहुत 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 सारी बातें हैं, आपको नियम से swadhyaay शुरू करना ही चाहिए। तो तीनों को मिलाकर जो लोक के अकृत्रिम चैत्यालय हैं उनकी गिनती अब आपके सामने लिख दी गई है। अब जैसे कि आप एक चीज़ और भी जानते हैं कि समस्त अकृत्रिम चैत्यालय जो होते हैं उन सभी अकृत्रिम चैत्यालयों में एक सौ आठ, एक सौ आठ अकृत्रिम प्रतिमाएं या जिनको जिन चैत्य बोला जाता है विद्यमान होते हैं।
ये जो है हमारे अकृत्रिम चैत्यालयों की जो प्रतिमाएं हैं उनकी गिनती है कितनी है? 925 करोड़ तिरपन लाख सत्ताईस हजार नौ सौ अड़तालीस। आप एक बार कैलकुलेटर लीजिए, मंदिरों की संख्या में 108 का गुणा कीजिए, आपके सामने यही संख्या निकल कर आएगी। याद रखिए, इसके अलावा ज्योतिष देवों के असंख्यात विमानों में और व्यंतर देवों के असंख्यात निवास स्थानों में प्रत्येक में एक एक की गिनती के हिसाब से अकृत्रिम असंख्यात अकृत्रिम चैत्यालय इस लोक में शोभायमान है। उनकी तो गिनती हम कर ही नहीं सकते, किंतु फिर भी उनकी जानकारी हमें प्राप्त हुई है इस आगम के आधार से कि इस लोक के समस्त अकृत्रिम और कृत्रिम चैत्यालयों को, उनमें विद्यमान जिन प्रतिमाओं को हम मन वचन काय से नमस्कार करते हैं। हमने अभी तक जो भी इन छह वीडियोस में देखा है वो बहुत ही आप मानिए स्थूल रूप से देखा है या ऊपरी ऊपरी देखा है। इसके अलावा भी सिर्फ इस पर्टिकुलर विषय में भी जानने के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं। जैसे अब आपको ये सोचना चाहिए कि क्या जो नंदीश्वर द्वीप में जो अकृत्रिम चैत्यालय है, रुचकवर द्वीप में जो अकृत्रिम चैत्यालय है और जो चैत्य वृक्षों पर या पांडुक वन पर ऊपर जो अकृत्रिम चैत्यालय है, क्या उनका आकार और विस्तार एक जैसा होगा? ये आपके सोचने का विषय है। इसके अलावा जैसे हम बोलते हैं असंख्यात व्यंतर देवों के असंख्यात भवनों में असंख्यात ज्योतिष देवों के, तो ये असंख्यात कितना है, इस विषय को आपको जरूर इसके विषय में थोड़ी सी जानकारी प्राप्त करने का प्रयास आपको करना ही चाहिए। इसके अलावा आपने वीडियो में देखा होगा गौर से कि जहाँ पर ये लोक का चित्रण किया गया है तो वहाँ पर मेरू पर्वत के ऊपर से स्वर्गों की रचना दिखाई गई है। तो वहाँ पर बिल्कुल ऐसा मानिए कि सुदर्शन मेरू के जो ऊपर जो उसकी चूलिका है उसके बीच में एक बाल के अंतर से, जी हाँ, एक बाल के अंतर से स्वर्गों के विमान चालू हो जाते हैं। ऐसी ही बहुत सारी जो जानकारी है वो आप प्राप्त करिए, थोड़ा सा swadhyaay करिए। ऐसा करने से क्या होगा, आपके परिणामों में विशुद्धि आएगी। बहुत सारे लोग ऐसा कहते हैं करणानुयोग का तो विषय समझने से कुछ लाभ ही नहीं है, लेकिन देखिए जो भी बात जिनेंद्र भगवान के वचनों में खिरी है, क्या किसी भी तर्क से या लॉजिक से आप ऐसा कह सकते हैं कि वो हमारे लिए उपयोगी नहीं है? बिल्कुल, वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी है। करणानुयोग ही नहीं, चारों ही अनुयोग हमारे लिए समान रूप से उपयोगी हैं। तो आइए, आपके जो भी प्रश्न होंगे, आपके जो भी सुझाव होंगे, आप उनको कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए और प्लीज़ प्लीज़ इन सभी वीडियोस को आगे शेयर कीजिए। जय जिनेन्द्र।